सचिन के समर्थन में और भाटी सिस्टर्स के खिलाफ जो है पंचायत बुलाई गई, लेकिन उन लोगों का यह आरोप है कि पुलिस ने उनके पंचायत को रद्द करवा दिया और पुलिस ने जो लोग वहां पंचायत में पहुंचे थे उनको पुलिस डिटेन करके लेके चली गई। हमारे साथ इस मसले पर बात करने के लिए Geeta Bhati हैं। ये बताइए कि जिस तरीके से आपके खिलाफ जो है वहां पे पंचायत लोगों ने बुलाई थी, वहां उन लोगों का यह भी आरोप है कि कहीं ना कहीं आपने भी मदद करी है, पुलिस को इनपुट्स दिए उनको वहां से हटवाने में, क्या कहना चाहेंगे?
देखो भैया, शासन प्रशासन अपनी जिम्मेदार होता है, वो जानता है कि कोई भी उपद्रव या कोई भी ऐसी स्थिति ना पैदा हो कि आपस में असमंजस की स्थिति पैदा हो। हम भी कई बार बहुत सारे प्रदर्शन करते हैं और पुलिस नहीं चाहती है कि हम प्रदर्शन करें, तो वो हमें भी डिटेन कर लेती है, लेकिन इससे हमारा क्या मतलब? अच्छी बात है भाई, देखिए अपने विचार रखना सबका अधिकार है। अगर वो पंचायत कर रहे हैं, हमने तो उनसे कहा नहीं पंचायत मत करो, करो। हमें कोई बाहुबल तो है नहीं, हमें कोई इलेक्शन लड़ना नहीं, हमने तो देश हित में दो आवाज उठाई, वो आवाज हमारी ना तो गलत थी, ना आज गलत है, ना कल गलत थी। और आ, उसमें अपना कोई विरोध करे, कोई समर्थन में आए, इस चीज से हमारा लेना देना नहीं है।
कि आपने कहा कि सब लोग आपके परिवार का हिस्सा है, तो क्या उस परिवार के हिस्सा में सीमा, सचिन और उनके चारों बच्चे भी शामिल होंगे? अपने आपने इनवाइट, आप उनको इनवाइट करेंगे?
दो को छोड़ के। उन बच्चों से तो मेरी कोई लेनी देनी नहीं, मैंने बच्चों के लिए कभी कुछ कहती नहीं, ना सीमा को ना सचिन को।
दो कौन?
मैं उनको तो नहीं, परिवार का मेरे हिस्सा सचिन हो सकता है, सीमा नहीं हो सकती।
क्यों उनको परिवार का हिस्सा नहीं मानती आप?
ये तो मेरी बात जब भी थी, आज भी है, रहेगी। पूरा सचिन परिवार, पूरा मीना परिवार मेरा परिवार है, पहले भी मैंने बोला है, आज भी मैं बोल रही हूँ। रही बात, लोग इसको तोड़ मरोड़ के जैसे भी दिखाएं, इससे मुझे फर्क नहीं पड़ता। वहां कितना ही गंद बखेरें, मैं एक हिंदू संस्कृति में पली बड़ी महिला हूँ और एक अच्छे सभ्य परिवार से आती हूँ। मैं कभी किसी के लिए गंदा नहीं बोलूंगी। जो अपने, जो गंदा बोलेगा वो अपने लिए बोलेगा, मेरे लिए नहीं बोलेगा।
तो AP Singh से भी बात हुई अभी मेरी, AP Singh भी आए हुए हैं सीमा के घर पे, उन्होंने राखी बंधवाया है। AP Singh ने कहा कि अगर भाटी बहनें भी अगर मुझे बुलाती, मैं उनको बहन मानता हूं, वो भी मुझे राखी बांधने के लिए बुलाती, मैं जरूर जाता और राखी बंधवाता। तो क्या बुलाएंगे राखी बंधवाने के लिए?
सबसे बड़ी चीज है हमारे संस्कारों में यह है कि भाई खुद आते हैं, बहनें नहीं बुलाती हैं। पहली चीज, अगर AP Singh मेरे घर आएगा, सह सम्मान है, भाई के तौर पे मना नहीं करूंगी, लेकिन Geeta Bhati बुलाने के लिए किसी को नहीं जाएगी, अपने भाई को नहीं बुलाती है। भाई आते हैं या मैं खुद मायके जाती हूँ, जो हमारे यहाँ रीति रिवाज है। मेरा अगर वो रबूपुरा में आए हैं और उनकी इच्छा है, अगर वो चाहते हैं तो बिल्कुल आए, स्वागत, मना नहीं है। मैं अपने दुश्मन का भी अपने घर स्वागत करती हूँ, ये मेरे संस्कार हैं। मैं अपने दुश्मन का भी अपने घर आए हुए निरादर नहीं करती हूँ।
तो क्या AP Singh और अमित जानी अगर घर पे आएंगे तो आप उनको राखी बांधेंगे?
अगर वो राखी बंधवाने आएंगे तो मैं बांधूंगी, क्या प्रॉब्लम है?
सारे जो भी वैचारिक द्वेष है जो आप लोगों में चीज चल रही है।
राखी बांधने में क्या दिक्कत? मेरा तो ना तो AP Singh से कोई वैचारिक द्वेष है, ना मेरा कोई जो अमित जानी से वैचारिक द्वेष है, सिर्फ उनके गलत चीजों से द्वेष है, उनसे कोई द्वेष नहीं है। मैंने हमेशा वाइट पे बोला है, बड़े भाई है मेरे, वो कोई मतलब नहीं है।
सीमा मीणा बीते कई समय से कई त्योहार मना रही है और उनकी इसी भारतीयता पर अब Geeta Bhati ने सवाल उठाए हैं। अब जरा वो बयान भी सुनिए आप।
आपका संशय हमेशा बरकरार रहा है। सीमा, क्या आपको लगता है कि वो जानबूझकर भारतीयता के रंग में रंगने की कोशिश कर रही हैं जिससे लोगों का संदेह खत्म हो जाए? क्योंकि इस तरह के सवाल आपने पहले भी उठाए। सीमा से मेरी बात हुई, सीमा ने कहा कि मैं नवरात्रि नौ दिन का व्रत भी करूंगी। चंद्रयान के समय जब सॉफ्ट लैंडिंग हुई तो पूरा, जब पूरा भारत जैसे गर्व के पल में खड़ा था तो उस वक्त भी उन्होंने कहा कि उन्होंने व्रत रखा हुआ है। मेरी माटी मेरा देश प्रधानमंत्री का जो कार्यक्रम था उसमें भी उन्होंने पूरी भागीदारी निभाई, तिरंगा फहराया। तो क्या आपको लगता है कि सीमा ये बिल्कुल नॉर्मल नेचुरल है, वो वाकई में भारत के प्रति इतने समर्पित और भारत के इतना सत्कार करती है, वो प्यार करती है भारत से, या फिर जो आपने पहले दिन से संशय बनाया वही बात है? वो
भारत के 140 करोड़ तो अपने भारत से प्यार करें ही ना भैया, बस उनसे मैंने तो कहा नहीं है, आप उनकी मर्जी है, उन्हें जो कुछ करना हो, देखो उनको नागरिकता चाहिए।
होती है जब कोई एक पाकिस्तानी नागरिक भारत के गर्व के साथ खड़ी होती है और भारत के लिए जिंदाबाद की बातें कहती है।
मैं तो यूं कहूँ पूरा पाकिस्तान करे जिंदाबाद, गर्व के मारे हम तो फूले न समाएंगे। हम तो चाहते हैं हम पाकिस्तान मुर्दाबाद कहें, वो भी एक अलग बात है, लेकिन अगर पाकिस्तान का कोई भी है, देखिए उसके निर्णय उसके अपने हैं, ना तो कोई हिंदुस्तान का व्यक्ति उससे कहने जा रहा, ना हमारी सरकारें कह रही, वो अपने उसके निर्णय हैं वो।